15 अगस्त, यानी कि स्वतंत्रता दिवस। आज हमारे देश को आज़ाद हुए हुए करीब 73 इयर्स पूरे हो चुके हैं। लेकिन इस साल कुछ अलग होने वाला है। हर साल की तरह तैयारियाँ तो इस साल भी ज़ोर शोर से चल रही हैं, लेकिन इस बार प्रोग्राम इतने बड़े स्केल पर नहीं हो रहा है जिस जिस तरीके से हर साल होता है। Covid-19 महामारी के बीच लाल किले यानी कि Red Fort newdelhi में ही हर साल की तरह प्रोग्राम किया जाएगा, लेकिन इस बार कुछ चेंजेस के साथ होगा। प्रधानमंत्री narendramodi वहाँ पर सुबह सात बज के इक्कीस मिनट पर लाल किले के फोरग्राउंड पर आ जाएँगे और ठीक साढ़े सात बजे वहाँ से तिरंगा लहराएँगे। फिर उसके बाद वो अपनी speech देंगे जो कि 45 मिनट से डेढ़ घंटे तक की हो सकती है। हमेशा की तरह इस साल भी थल सेना, वायु सेना और नौसेना के जवान शामिल होंगे जो कि गार्ड ऑफ ऑनर देंगे। गार्ड ऑफ ऑनर में करीब 22 जवान और अफसर होंगे। वहीं दूसरी तरफ़ राष्ट्रीय सल्यूट में करीब 32 जवान और अफसर शामिल होंगे। इन सब के बीच कोरोना वायरस महामारी को भी अच्छे से ध्यान में रखा जा रहा है और पूरी तरह से सैनिटाइजेशन और सोशल डिस्टेंसिंग का प्रयोग किया जा रहा है। और इसी वजह से जवानों को चार लाइनों में खड़ा होना होगा और प्रॉपर सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों का पालन करना होगा। जो भी वहाँ मौजूद होगा उसका पहले से ही Covid-19 टेस्ट हो चुका है जो कि नेगेटिव आया है। इस साल हमेशा की तरह कोई भी स्कूल के बच्चे वहाँ मौजूद नहीं होंगे। हमेशा पिछले साल तक करीब 3500 बच्चे स्कूल के हमेशा वहाँ मौजूद होते थे, पर इस साल केवल 500 बच्चे मौजूद होंगे जो कि एनसीसी और स्काउट्स एंड गाइड्स के बच्चे होंगे। सभी बच्चों को 6 फीट की अपने बीच में दूरियाँ भी बना के रखनी पड़ेगी। यहाँ तक कि हर साल जो गेस्ट 300 से 500 जने होते थे वो इस साल घट के सिर्फ 120 ही रह गए हैं। यहाँ तक कि प्रधानमंत्री का पास जाके जो फोटोग्राफर फोटोज खींचेगा उसका भी पहले से कोरोना टेस्ट हो चुका है और वो अगर नेगेटिव आया होगा तभी जाके उसको मंजूरी मिलेगी PM के पास जाके फोटोज खींचने के लिए। यहाँ तक कि इस बार अगर पिछली बार से कंपेयर करें तो मीडिया भी ना के बराबर ही होगी। बाकी आगे देखते हैं कि और क्या-क्या नया होता है। बाकी अपडेट्स के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल groundnews को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इस वीडियो को भी ज़रूर लाइक और शेयर करें।